So hello to everyone, कैसे हो आप सभी? I hope you all are very well. तो मैं हूं Joshika from LearnoHub, the free learning platform जहां पर आप पढ़ सकते हो maths science S T absolutely for free at LearnoHub dot com. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं ICSE class 7 मैथमेटिक्स का चैप्टर Percent and Percentage, जिसमें आज हम कवर करेंगे अपने Exercise 9C। अब 9C तक आ गए, यानी 9A 9B ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, तो प्लीज जाके उसको भी देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जाते ज़्यादा बातें नहीं करते, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो आज के टॉपिक की शुभारंभ होने जा रहा है Percentage Change से। तो परसेंट क्या होता है ये हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था, पर प्लस सेंट, दैट मीन्स पर अपॉन हंड्रेड, है ना। तो यहाँ पर अगर मान लो कि Percentage Change हो रहा है, मान लो कि पहले टेन परसेंट से ट्वेंटी परसेंट तक जा रहा है, ठीक है, यानी परसेंट तो चेंज हुआ है, पहले वो टेन परसेंट है और फाइनली आके वो ट्वेंटी परसेंट हो गया है। अब आपको अगर बोला जाए कि यहाँ पर निकालना है आपको Percentage Change, तो उस Percentage Change को निकालने के लिए Percentage Change क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर Percentage ही चेंज हो रहा है। तो यहाँ पर आपके पास होते हैं फॉर्मूले में डिक्रीज और इंक्रीज इन वैल्यू, डिक्रीज हुई है या इंक्रीज हुई है, तो यहाँ पर क्या हुई है, टेन से ट्वेंटी, डिक्रीज और इंक्रीज, इंक्रीज, तो इंक्रीज इन वैल्यू। तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या बन रहा है for this case, increase in value upon original value multiply hundred percent. क्यों भाई, क्योंकि Percentage Change निकाल रहे हैं। तो ये तो वो केस हो जाता है जब हम इंक्रीज कर रहे हैं, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, इंक्रीज कितना हुआ है, कैसे निकालोगे, फाइनल में से ओरिजिनल माइनस कर दोगे, यानी ट्वेंटी माइनस टेन है ना, अपॉन ओरिजिनल कितनी है टेन, मल्टीप्लाई हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा, ten upon ten multiply hundred percent. तो Percentage Change कितना हो गया, हंड्रेड परसेंटेज हो गया। ठीक है भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वहीं पर अगर आपको बोल दिया जाए कि अब जो Percentage Change है वो ट्वेंटी परसेंट से फिफ्टीन परसेंट हो रहा है, देख के ही समझ में आ रहा है भाई डिक्रीज हो रहा है, पहले ट्वेंटी था फिफ्टीन हो रहा है, तो five upon twenty multiply hundred percent करोगे तो चेंज कितना आ रहा है, डिक्रीज इन वैल्यू कितना है, फाइव, ट्वेंटी में से फिफ्टीन हो गया, five upon twenty multiply hundred percent, यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट का यहाँ पर चेंज हुआ है। तो इस तरीके से हम किसी भी इंक्रीज और डिक्रीज के केस में Percentage Change निकाल सकते हैं। यहाँ पर साथ में एक लाइन और भी लिखी है कि जो भी ये जो हम Percentage Change निकालते हैं ये हमेशा ही कैलकुलेट करा जाता है ओरिजिनल वैल्यू पे। कैसे भाई, मैंने आज दो रोटी, मैं हमेशा से ना दो रोटी खाती हूँ, लेकिन मैंने एकदम से तीन रोटी खाना शुरू कर दी, तो ये तीन रोटी मैं किसके रिस्पेक्ट में देखूंगी, जितनी मैं खाती थी, तो जितनी मैं ओरिजिनल खाती थी, अब मेरी डाइट बढ़ गई है। उसी तरीके से यहाँ पर जो उसकी ओरिजिनल वैल्यू से उससे वो डिक्रीज हुआ है कि सॉरी ओरिजिनल वैल्यू से वो इंक्रीज हुआ है कि डिक्रीज हुआ है, ये हम कैलकुलेट किस पे करेंगे, based on this original value. जितना वो पहले था उससे वो कितना बढ़ गया है, कितना डिक्रीज हो गया है। क्लियर? अब बढ़ेंगे नेक्स्ट, और इस फॉर्मूले पे कर लो बड़ा सा स्टार मार्क। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं। तो चलिए बात करते हैं example based on the concept जो भी अभी हमने पढ़ा। क्या है भाई कि एक लाइन है जिसकी लेंथ है 1.5 मीटर, बट ओरिजिनल लेंथ तो 1.5 मीटर है, बट उसको गलती से ना मेजरमेंट करने पर वो आ गई 1.5 मीटर बाय मिस्टेक। अब इसमें कितना एरर Percentage है ये हमें काउंट करना है। तो यहाँ पर मतलब निकालना क्या हुआ, Percentage Change। Percentage Change का अभी हमने फॉर्मूला पढ़ा, उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जाने से पहले पहले तो हम गिवन पोर्शन देख लेते हैं। तो गिवन में क्या है आपके पास कि भाई लाइन है, उसकी लेंथ हमें दी गई है, तो लेंथ ऑफ लाइन कितनी है 1.5 metre, but by mistake calculated as कितना हो जाएगा 1.55 मीटर। ठीक है, अब यहाँ पर आपको वो बताना है कि Percentage Change कितना हुआ। Percentage Change का फॉर्मूला आपने पढ़ा हुआ है, इंक्रीज और decrease in value upon original value multiply 100%। तो यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है कि इंक्रीज हुआ है, देखो 1.5 से 1.55 हो गया है, तो increase in value upon original value multiply 100%। Increase in value यानी final minus initial upon 1.5 multiply 100%। ये आपका कितना आएगा, सब्ट्रैक्ट करोगे तो कैसे करेंगे 1.55, अब डेसिमल पॉइंट के नीचे डेसिमल पॉइंट, इधर 1 है, इधर 5 है और इधर आपने 0, तो कितना आ गया 0.05। ठीक है, तो 0.05 अपॉन 1.5 मल्टीप्लाई 100%। अब जब भी हमें डेसिमल हटाना होता है तो डिनोमिनेटर में 1 के बाद उतने जीरोस आ जाते हैं जितने डेसिमल पॉइंट के बाद नंबर ऑफ डिजिट्स होती हैं। तो ये 100 हो गया, यहाँ पर ये 10 हो गया, ये कैंसिल, तो 5 3 जा कितना आ गया? टेन अपॉन थ्री परसेंट। और कैसे लिख सकते हो इसको? Three one upon three percent, three three जा नाइन प्लस वन टेन। कैसे निकाला भाई? टेन को थ्री से डिवाइड करो थ्री टाइम्स, तो अब आपने लिख लिया है। यहाँ पर आता है क्वेश्चन, यहाँ पे रिमाइंडर अपॉन में आ गया है, तो दैट्स योर आंसर। समझ में आया? तो चलिए देख लेते हैं हम नेक्स्ट एग्जाम्पल। नेक्स्ट में क्या बोला है कि एग्जाम्पल में हमने फर्स्ट पार्ट लिया है, रिमेनिंग पार्ट आपको खुद करना है। इंक्रीज 80 बाय 25%, 80 उसकी ओरिजिनल वैल्यू है, इसको आपको 25% इंक्रीज करना है, ठीक है। अब 25% का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ 25 अपॉन 100। 25% किसको इंक्रीज करना है? इस 80 को इंक्रीज करना है, यानी 25% ऑफ 80 निकालो। तो 25% ऑफ 80 दैट मीन्स 25 अपॉन 100 मल्टीप्लाई 80। क्लियर? ठीक है। यहाँ से ये जीरो कैंसिल, ये हुआ टू टाइम्स, फाइव से कर रहे हैं ये फाइव टाइम्स, और फाइव फोर जा, सॉरी टू फोर जा एट, फाइव फोर जा आपका हो गया ट्वेंटी। तो आपने जब 25% निकाला 80 का तो वो कितना आया? 20। अब क्या बोला, इसको इंक्रीज करना है। इंक्रीज कितना होगा आपका 80 में आपका 25% ऑफ 80 और ऐड हो जाएगा, यानी 80 प्लस 20 दैट मीन्स 100। तो यहाँ पर अब जो 80 था ओरिजिनल, अब वो 25% बढ़कर कहाँ पहुंच गया? 100 पर पहुंच गया। यस, है ना। अब देखेंगे समझ में आया। तो अब थोड़ा सा और आगे बढ़ जाते हैं। तो चलिए बात करेंगे नेक्स्ट एग्जाम्पल की। नेक्स्ट में क्या बोला है कि what number when increased by 25% becomes 150। ऐसा कौन सा नंबर है, ठीक है, जिसको हमने 25% इंक्रीज कर दिया और वो हो गया 150। दैट इज योर क्वेश्चन, ठीक है। तो हमें नहीं पता ना वो नंबर कितना है, ठीक है। तो पहले फर्स्ट मेथड जो अभी हम एक आपको नॉर्मल मेथड से सिखाते हैं, तो फर्स्ट मेथड क्या हो जाएगा, let the number be x. इस x को जब आपने 25% इंक्रीज करोगे तो वो बनकर आ रहा है 150। दैट इज योर क्वेश्चन। तो पहले तो आप इस x का 25% ऑफ x निकालोगे, यानी 25 अपॉन 100 मल्टीप्लाई x, that is 25 फोर जो ये कितना आया x प्लस 4। नाउ इंक्रीज इन नंबर कितना हो गया, x था ओरिजिनल 25% और बढ़ा तो कितना हुआ x प्लस 4। तो यहाँ पर 25% ऑफ x प्लस ओरिजिनल नंबर दोनों को कंबाइंड होकर जो ये जो रिजल्ट है दैट इज इक्वल टू द 150। बढ़ने के बाद ही तो 150 हो रहा है, यानी x प्लस x अपॉन 4 गिव्स यू द आंसर 150।
एलसीएम ले लोगे फोर, तो ये हो गया four x plus x is equal to one fifty, तो five x upon four is equal to one fifty, five x is equal to one fifty multiply four, x is equal to one fifty multiply four upon five, तो ये हो गया थर्टी और यहाँ पर वो आ गया आपका वन ट्वेंटी, यानी जो नंबर है वो क्या है वन ट्वेंटी। तो जब आप वन ट्वेंटी को ट्वेंटी फाइव परसेंट इंक्रीज करोगे दैट विल बिकम वन फिफ्टी। तो आप क्या लिख दोगे, हैंस द नंबर इज वन ट्वेंटी। ये तो एक जनरल मेथड हुआ जिसमें हमने एक्स मान के करा। अब हम सेकंड मेथड एक और होता है, वो क्या होगा जिसमें हम क्या करेंगे, हमें क्या नहीं मालूम है, नंबर नहीं मालूम है कि जिस नंबर को हमने ट्वेंटी फाइव परसेंट इंक्रीज किया वो वन फिफ्टी हो गया। तो यहाँ पर हम मानते हैं number, let the number be hundred. अब ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ हंड्रेड निकालोगे तो ये हो जाएगा twenty five upon hundred multiply hundred, कितना हुआ ट्वेंटी फाइव। तो अब आपका इंक्रीज इन नंबर कितना हो जाएगा, कितना हो गया आपका वन ट्वेंटी फाइव। यहां से हमें क्या समझ में आया, when increased in number is one twenty five then original number क्या हुआ हंड्रेड। ये हम कौन सा मेथड कर रहे हैं जल्दी बताओ, यूनिटरी मेथड अब, ठीक है। अब हम मान लेते हैं इंक्रीज इन नंबर वन है तो ओरिजिनल नंबर क्या हो जाएगा, कम ही होगा ऑब्वियसली हंड्रेड से। जब वो वन ट्वेंटी फाइव इंक्रीज हुआ तब आपका नंबर हंड्रेड है, जब वन होगा तो उससे कम ही होगा, ठीक है। अब आपका अगर इंक्रीज इन नंबर वन फिफ्टी है तो ओरिजिनल नंबर क्या हो जाएगा, हंड्रेड अपॉन वन ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई वन फिफ्टी, ठीक। आप डिवाइड करना शुरू करिए तो क्या होगा, ये फाइव टू जा टेन, ट्वेंटी फाइव और ये हो गया थर्टी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ये हो गया सिक्स ट्वेंटी, तो यहाँ पर आ गया twenty multiply six that gives you one twenty. यानी जब नंबर इंक्रीज हुआ है वन फिफ्टी तो आपका जो ओरिजिनल नंबर है वो वन ट्वेंटी रहा होगा। आपका आंसर आ गया। देखो जनरल मेथड से भी हमने निकाला और इस वाले मेथड से भी आपको बता दिया, जो भी आपको कन्वीनियंट हो आप वो करिए। कोई भी स्टेप में कोई डाउट तो नहीं है, लेट मी नो प्लीज।
समझ में आ गया ना? ठीक है, फिर भी कोई डाउट है तो देन आप पूछ ही सकते हैं। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे। तो फाइनली हम आ चुके हैं अपनी Exercise 9C पर। 9C का फर्स्ट क्वेश्चन है कि the salary of a man is increased from rupees 600 per month to rupees 850 per month. Express the increase in salary as percentage. भाई एक इंसान की सैलरी जो है ना वो इंक्रीज हो गई है रुपीज 600 पर मंथ से रुपीज 850 पर मंथ। अब कितना परसेंट इंक्रीज हुई है, दैट इज द क्वेश्चन। अब इंक्रीज हुई है तो वो तो बड़ा खुश होगा, देखो कैसे काउंट कर रहे हैं अपने पैसे, है ना। जैसे कि मान लो आपकी पॉकेट मनी इंक्रीज हो जाती है, वैसे उसकी सैलरी हुई है तो she will in a cloud nine, है ना, क्लाउड नाइन पर है अभी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे अपना पहले given portion, original salary of man is rupees 600 per month. Salary increased कितनी हो गई है भैया अब 850 पर मंथ। वो बड़ा खुश। आपको निकालना है कि इंक्रीज कितना हुआ है as in a form of a percentage. तो Percentage Change, अब आपको यहाँ पर तो क्लियरली लिखा हुआ है कि इंक्रीज निकाला, साफ दिख रहा है भाई 600 से 850 हो गया है, तो भाई इंक्रीज ही तो हुआ है। तो परसेंट कैसे क्या होगा, इंक्रीज और डिक्रीज इन वैल्यू। तो इंक्रीज हुआ है तो क्या और फाइनल में से आप इनिशियल माइनस करोगे, फाइनली अब हो गई इतनी, पहले थी इतनी, अपॉन ओरिजिनल जितनी पहले थी मल्टीप्लाई 100%, तो ये हो गया zero five two fifty upon six hundred multiply hundred percent, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर लो, ये हो गया टू थ्री जा एंड ये हो गया 1 2 एंड 5, यानी क्या आ गया 125/3%, इतना उसका इंक्रीमेंट हुआ है। और इसको आप डेसिमल में कर सकते हो, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन हुआ point six, forty one point six percent उसका इंक्रीमेंट हुआ है उसकी प्रीवियस सैलरी पर, जब जाके उसकी जो सैलरी है वो रुपीज 850 पर मंथ हुई है। क्लियर? अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पर हमने इसको डेसिमल में लिख दिया। अब कुछ लोग कहेंगे मैम इसको मिक्स फ्रैक्शन में कर दो, कर देते हैं। तो 125 को पहले आप 3 से डिवाइड करो, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फाइव वन जा थ्री, कितना आया रिमाइंडर टू। तो फिर हम कैसे लिखते हैं मिक्स फ्रैक्शन में, आपका क्वोशेंट, रिमाइंडर और डिनोमिनेटर में आपका divisor. So this is in the form of a mixed fraction, this is in the form of a decimal and this is is your normal form, that is your improper one, ठीक है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में। तो ये सारे आ गए, आपको जो कन्वीनियंट लगे आपका वो आंसर आप लिख सकते हो और आपका आंसर सही होने वाला है, ठीक है। तो फाइनली देखते हैं हम सेकंड क्वेश्चन। सेकंड में क्या है कि भाई इंक्रीज करो। पहला क्वेश्चन है सिक्सटी को आपको इंक्रीज करना है कितना, फाइव परसेंट आप सिक्सटी को बढ़ा दो, ठीक है। तो पहले तो आपको यहाँ पर फाइव परसेंट ऑफ सिक्सटी निकालोगे, किसको बढ़ाना है सिक्सटी को ना, तो फाइव परसेंट किसका निकालोगे, सिक्सटी का। फाइव परसेंट का मतलब फाइव अपॉन हंड्रेड मल्टीप्लाई सिक्सटी हुआ, ये हुआ आपका टू थ्री जा एंड टू फाइव जा, फाइव से फाइव कैंसिल थ्री, यानी फाइव परसेंट सिक्सटी का कितना है थ्री, और इंक्रीज करना है तो आप आपका जो ओरिजिनल था सिक्सटी उसमें आप थ्री और ऐड कर दोगे यानी सिक्सटी थ्री। तो दैट्स डन, आपको आंसर आ गया इसका कितना हो गया सिक्सटी फाइव परसेंट बढ़ने के बाद सिक्सटी थ्री। समझ में आया? अब बात करें फोर्थ की। फोर्थ में क्या बोला है भाई, एट्टी को बढ़ा दो वन फोर्टी परसेंट, हंड्रेड परसेंट से भी ज्यादा है ना। तो यहाँ पर पहले आप क्या निकालोगे वन फोर्टी परसेंट ऑफ एट्टी, तो one forty upon hundred multiply eighty. अब किसी के वन फोर्टी परसेंट आ सकते हैं क्या? पहले तो आप ये बताओ क्या आपकी क्लास में किसी के आते हैं? नहीं ना। क्यों? क्योंकि भाई मैक्सिमम तो हंड्रेड परसेंट होता है, यहाँ पर तो नंबर्स का खेल चल रहा है, कोई एग्जाम नहीं है। ओके, जीरो गया, ये भी गया, कितना हो गया एट फोर जो thirty two, three eleven, one one two. अब इतना percent one forty percent of eighty one one two है, इंक्रीज कितना हुआ है, पहले वो एट्टी था, अब प्लस वन वन टू कर दोगे तो two one nine two, now the final number. Clear? समझ में आया ना? जल्दी से बताओ। चलो देखते हैं नेक्स्ट। तो चलिए अब देखने वाले हैं थर्ड क्वेश्चन जिसमें बोला है डिक्रीज करो। अब एट्टी को आपको डिक्रीज करना है ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, ट्वेंटी परसेंट ऑफ एट्टी। ट्वेंटी परसेंट तो मैं बताऊं, चलो माइंड में करके बताओ, ट्वेंटी परसेंट ऑफ एट्टी मैंने आपको क्या बताया, ट्वेंटी परसेंट क्या होता है, टेन परसेंट होता है वन अपॉन टेन, ट्वेंटी परसेंट क्या हो जाएगा टू अपॉन टेन, है ना, बिल्कुल। Two upon ten of eighty, zero यानी सिक्सटीन। मैंने तो ये माइंड में करा, आप मुझे बता सकते हो क्या माइंड में करके एक बार यहाँ पर भी करके दिखा देती हूँ, काफ़ी लोगों को क्लियर नहीं हुआ होगा इसीलिए। तो पहले आप क्या निकालोगे, twenty percent of eighty, that is your twenty upon hundred multiply eighty. अब ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड क्या हो गया, टू अपॉन टेन, यही तो मैंने किया था। फिर टू अपॉन टेन एट्टी किया था मैंने, तो जीरो जीरो कैंसिल हो गया, तो कितना हो गया? 16, यानी 20% ऑफ 80 कितना आया? 16। नाउ द नंबर 80 कितना डिक्रीज हो गया? टुई 80 था, टुई नीचे आ गया थोड़ा सा, है ना। तो यानी क्या हुआ, 80 में से 16 आप माइनस कर लोगे, ठीक है, कितना हो जाएगा? 10 में से 6 गया 4, यहाँ पर हुआ अब कितना, 7 में से 1 गया 6, 64, दैट्स द नंबर। अब 80 जब 20% डिक्रीज हुआ तो वो 64 हो गया। क्लियर? तो चलिए देखते हैं इसका थर्ड पार्ट। सेकंड पार्ट आपको खुद करना है। थर्ड पार्ट में क्या है कि 50 को डिक्रीज करना है बाय 12.5%। तो पहले हम क्या करने वाले हैं, पहले हम 12.5% ऑफ 50, तो ये हो गया 12.5 अपॉन 100 मल्टीप्लाई 50, 0 से 0 गया। यहाँ से अगर मुझे डेसिमल को हटाना है दैट मीन्स डिनोमिनेटर मुझे 1 के बाद उतने 0 लगाने हैं जितनी नंबर ऑफ डिजिट्स हैं डेसिमल के बाद। तो ये हुआ। अब क्या हो गया मेरे पास, 125 मल्टीप्लाई 5 अपॉन 10 मल्टीप्लाई 10, तो 5 टू जा एंड ये क्या हुआ 5 टू जा एंड यहाँ पर आ गया 25, दैट मीन्स कितना आ गया 25 अपॉन 4। तो 50 का जब आपने 12.5% निकाला तो वो कितना आया 25 पॉइंट अपॉन 4। अब आपको यहाँ पर 50 को डिक्रीज कितना करना है, इतना, तो नाउ डिक्रीज इन नंबर कितना हो जाएगा 50 माइनस 25 अपॉन 4, दैट मीन्स आप एलसीएम लोगे 4, ये हो गया आपका 200 माइनस 25 और ये आपका निकल कर आ जाएगा 5, 9 में से 2 गया 7, 175 अपॉन 4 नंबर आपका आ जाएगा। अब आप चाहो तो इसको आप कन्वर्ट कर सकते हो मिक्स फ्रैक्शन में, जिसके लिए आप डिवाइड करोगे तो 175 4, तो कितना हुआ 4 4 जा 16, 1 15, 4 3 जा 12 और आपका रिमाइंडर आया है 3, तो कितना हो गया 43, 3 अपॉन 4। ये आपका फाइनली नंबर आ चुका है जब वो डिक्रीज हुआ है 12.5%। क्लियर? बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करते हैं हम question number 5 from the same exercise, जिसमें क्या है, the price of a car is lowered by 20%। Car की जो प्राइस है ना कम हो गई है 20%, सब लोग पहुँच गए हैं शॉपिंग करने किसकी, कार की, और कितनी हो गई है 20% कम होने के बाद two rupees forty thousand. What was the original price, also find the reduction in price. ठीक है भाई, करते हैं। तो इसको यहाँ पर ऐसा ही क्वेश्चन हमने एग्जाम्पल में किया था जहाँ पर मैंने आपको दो मेथड बताए थे, तो यहाँ पर इसको मैं कर रही हूँ सेकंड वाले मेथड से। तो क्या करेंगे यहाँ पर, लेट द, जो हमें निकालना है, क्या निकालना है, ओरिजिनल प्राइस। तो let the original price be 100. Now 20% decrease हुआ है, यानी 20% ऑफ 100 करोगे पहले कितना हो जाएगा, 20 अपॉन 100 मल्टीप्लाई 100, कितना आ गया 20। तो रुपीज 20 डिक्रीज हुई है, तो आप क्या लिखोगे, reduced by 20%, that means 100 में से 20 गया रुपीज 80। ठीक है, तो जब आपकी प्राइस, तो आप क्या लिखोगे, when price reduce to rupees 80, original price क्या है उसकी, rupees 100। When price reduced to rupees 1, original price क्या हो जाएगी, अगर वो रिड्यूस्ड हो रही है रुपीज 1 तो कितनी हो जाएगी, rupees 100 upon 80। Now when the price reduced by कितना, 40,000, देन ओरिजिनल प्राइस क्या हो जाएगी, रुपीज 100 अपॉन 80 मल्टीप्लाई 40,000, 0 से 0 गया, ये हो गया 500 और यहाँ पर उसकी ओरिजिनल प्राइस आ गई है 50,000। So this is the original price of the car, जो कि अब उन्हें मिल रही है कितने में, 40,000 में। तो कितने सारे लोग जा रहे हैं उसको परचेस करने में। क्या आप भी ऐसे खरीदोगे अगर इतना कम हो गया तो बताओ, ठीक है। So this is your final result. Now you have to try this question from the first method too, और उस मेथड का मुझे सॉल्यूशन करके आप भेजोगे LearnoHub डॉट कॉम के आस्क क्वेश्चन सेक्शन मॉड्यूल में, और मैं अगर देख लूँगी मुझे आप नाम भी भेज देना, सॉल्यूशन भेज देना, मैं वहाँ पर आपको रिप्लाई कर दूंगी कि आपका सही है या नहीं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब आगे बढ़ने से पहले इस क्वेश्चन की एक लाइन में क्या बोला है, also find the reduction in price. कितना रिडक्शन हुआ है प्राइस में, तो हमें कैसे निकालेंगे, पहले प्राइस थी यानी उसकी ओरिजिनल प्राइस थी रुपीज़ 50,000 और अब हो गई है उसकी रुपीज़ 40,000। तो कितना रिडक्शन हुआ है बच्चों, तो आप बोलोगे माइनस कर दिया मैम, मैम आ गया है 10,000। That is the reduction in the price of the car. Okay, चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन को स्किप क्यों किया गया है? क्योंकि वो सिमिलर थे इसीलिए। तो आप देख लीजिएगा एक बार। द इसमें आपके एट्थ क्वेश्चन में क्या बोला है, the price of a chair is reduced by twenty five percent, so what is the ratio of change in price to the old price. ठीक है, जितना चेंज हुआ है प्राइस के साथ में आपको रेशियो किसके साथ निकालना है, ओल्ड प्राइस के साथ। तो पहले तो हम मान लेते हैं कि let the original price of chair be hundred, rupees hundred हमने अज्यूम कर लिया। सेकंड मेथड ही कर रहे हैं। अब यहाँ पर बोला है कि जो इसकी प्राइस है उससे वो रिड्यूस्ड हो गई है ट्वेंटी फाइव परसेंट, यानी अब आप क्या निकालोगे, reduction in price of chair कितनी हो जाएगी, रुपीज हंड्रेड में से आप माइनस करोगे ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ हंड्रेड, तो ये हो गया रुपीज हंड्रेड माइनस ये हंड्रेड से hundred cancel, rupees twenty five, that gives you the answer rupees seventy five. यानी पहले जो इस चेयर की प्राइस थी वो हंड्रेड थी, अब हो गई है रुपीज सेवेंटी फाइव। अब आपको निकालना है चेंज इन प्राइस का पुरानी प्राइस के साथ रेशियो। अब देखो यहाँ पर जो ये फर्स्ट पार्ट है ना, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्यों है, क्योंकि यहाँ पर जो ये रेशियो बोला है ना चेंज इन प्राइस है, तो चेंज कितना आया है प्राइस में, चेंज इन प्राइस क्या था आपका, चेंज इन प्राइस क्या होगा आपका, खुद ही बताइए। पहला जितना था और अब जितना रिड्यूस्ड हुआ है तो वो कितने का आएगा, hundred minus seventy five, that is your rupees twenty five का चेंज आया है। यहीं पर गड़बड़ हो जाती है, बच्चे यहाँ पर न्यू प्राइस कंसीडर कर लेते हैं, हमें यहाँ पर चेंज इन प्राइस कंसीडर करना है। तो फर्स्ट पार्ट हो जाएगा ratio of change in price upon old price. तो चेंज इन प्राइस क्या है आपका, ट्वेंटी फाइव रुपीज एंड पुरानी प्राइस हमने अज्यूम की थी rupees hundred, that gives you the ratio one upon four और you can say one is to four. तो ये आपका फर्स्ट पार्ट डन, रेशियो आ गया, कितना आ गया, one is to four. Now come to the second part. तो सेकेंड पार्ट में क्या हो जाएगा, रेशियो आपको निकालना है old price to the new price, old price to the new price, old price upon न्यू प्राइस। तो ओल्ड प्राइस क्या है आपकी? रुपीज हंड्रेड। न्यू प्राइस क्या हो गई थी? रुपीज सेवेंटी फाइव। तो ये कितना आ गया? हंड्रेड अपॉन सेवेंटी फाइव। तो यहाँ पर अब वो रेशियो कितना हो जाएगा? जब भी हमें इन फ्रैक्शंस को डिवाइड करना है, ठीक है, तो हम इनके एच सी एफ से इनको डिवाइड करते हैं। एच सी एफ निकाल लो, और यहाँ पर अगर आप एच सी एफ निकालोगे तो कैसे निकालेंगे? हम हंड्रेड को लिख देंगे फाइव मल्टीप्लाई ट्वेंटी और five multiply five multiply four, five multiply five multiply two multiply two, ठीक है। और सेवेंटी फाइव को हम क्या लिख देंगे? Fifteen multiply five, five multiply three multiply five. तो यहाँ पर अब आप एच सी एफ निकालोगे, एच सी एफ क्या हो जाएगा आपका? Five multiply five, that is your twenty five. अब आपको डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर में इस ट्वेंटी फाइव से आप डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव फोर जा ट्वेंटी फाइव थ्री जा, यानी रेशियो कितना आ जाएगा? फोर इज टू थ्री। तो सेकंड पार्ट को भी हमने सॉल्व कर लिया है, क्वेश्चन हो गया है कंप्लीट। अब देख लेते हैं थोड़ा सा नेक्स्ट। तो चलिए देखते हैं अब हम अपना इलेवेंथ क्वेश्चन। हमने जो टेंथ क्वेश्चन उसको स्किप मारा है बिकॉज आपको करना है, ठीक है। इसमें क्या है कि जो मशीन का जो वेट है जो कितना है फोर्टी के जी। By mistake it is, it was weighed as forty point eight K G. अब आपको यहाँ पर निकालना है एरर Percentage. ऐसा हमने एग्जाम्पल ऑलरेडी किया था। तो यहाँ पर वो कह क्या रहा है भाई, इस मशीन को जब मेजर किया ना तो हमको मालूम पड़ा कि वो फोर्टी के जी है, बट गलती से यहाँ पर कुछ और छोटा सा रख गया तो पता चला बाय मिस्टेक कितना हो गया फोर्टी पॉइंट एट। अब कितना इसमें Percentage का एरर आया है ये आपको निकालना है। तो क्या लिखूंगी मैं यहाँ पे, given original weight of a machine is 40 kg. By mistake calculated as 40.8 kg. अब आपको निकालना है Percentage Change. Percentage Change का फॉर्मूला क्या था? कितना इंक्रीज हुआ है या डिक्रीज हुआ है अपॉन ओरिजिनल क्वांटिटी मल्टीप्लाई हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पर ये इंक्रीज हुआ है कि डिक्रीज, पहले फोर्टी था, फोर्टी पॉइंट एट हो गया, फोर्टी से फोर्टी पॉइंट एट यानी इंक्रीज हुआ है। तो increase in quantity, increase in quantity that means forty point eight minus forty, कितना इंक्रीज हुआ है सब्ट्रैक्ट करके मालूम करोगे। ओरिजिनल था फोर्टी मल्टीप्लाई हंड्रेड परसेंट, तो जीरो पॉइंट एट upon forty multiply hundred percent. Zero से ज़ीरो हटा दो, यहाँ से डेसिमल हटाने के लिए ये नीचे टेन आ गया है, टेन से टेन हो गया है कैंसिल, और ये फोर टू जा हो गया, यानी टू परसेंट, टू परसेंट क्या आया है, एरर इन Percentage. तो यहाँ पर जब मशीन को कैलकुलेट हुआ वो forty point eight in spite of forty K G, तो वहाँ पर एरर कितना आया है, टू परसेंट का आया है। क्लियर? अब देख लेते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन। ट्वेल्थ में क्या बोला है कि from a cask containing four fifty litres of petrol, यानी टोटल उसमें कितना पेट्रोल है, फोर फिफ्टी लीटर। ये कास्क है, इसके अंदर है four fifty litres of petrol. अब इस पेट्रोल में इसको एट परसेंट जो है वो लीक लो लॉस्ट हो गया है बाय लीकेज एंड एवापोरेशन। कुछ यहाँ से लीकेज के कारण हो गया, कुछ इवेपोरेट हो गया। तो अब कितना पेट्रोल इस कास्क में बचा हुआ है, that you have to find. Question में यही था, from a cask containing four fifty litres of petrol, eight percent of the petrol was lost by leakage and evaporation, how many litres of petrol were left in the cask. ठीक है, तो गिवन में देखें तो क्या है, total petrol in the cask कितना है, फोर फिफ्टी लीटर्स, जिसमें से eight percent of petrol lost by leakage and evaporation. तो एट परसेंट आप निकालोगे किसका, एट परसेंट ऑफ टोटल जितना उसमें है, तो eight upon hundred multiply four fifty, zero से जीरो गया, यहाँ पर आपका हो जाएगा कितना, टू फोर जा एंड टू फाइव जा एंड फाइव नाइन जा, थर्टी सिक्स लीटर्स पेट्रोल जो है वो लीक हो गया या फिर इवेपोरेट के कारण यहाँ से गायब हो गया। ठीक है, अब remaining petrol in the cask कितना हो जाएगा, फोर फिफ्टी लीटर में से जितना इवेपोरेट और लीकेज हो गया उसको आप माइनस कर दोगे, तो फोर फिफ्टी में से आप थर्टी सिक्स माइनस करोगे तो यहाँ पर टेन में से सिक्स गया फोर, यहाँ पर बचा आपके पास कितना, 4 में से 3 गया 1, तो 414 लीटर अभी भी कास्क में रिमेनिंग है और 36 लीटर्स अभी जा चुका है। ठीक है, तो आपका आंसर आ गया कितना पेट्रोल उसमें बचा था कास्क में, कितना बचा है, 414 लीटर। क्लियर। अब देखते हैं नेक्स्ट। तो चलिए यहाँ पर हम आ जाते हैं अपने थर्टींथ क्वेश्चन पे। थर्टींथ में क्या बोला है कि an alloy consist of 13 parts of copper, 7 parts of zinc, 5 parts of nickel. What is the percentage of each metal in the alloy? कह क्या रहा है कि भाई अलॉय, अलॉय में क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा मेटल्स होते हैं। तो यहाँ पर वो जो मेटल्स हैं वो कौन-कौन से हैं, कॉपर, जिंक एंड निकल। ठीक है, ओके। अब यहाँ पर बोला है कि इस अलॉय में जो 13 पार्ट्स हैं वो आपके कॉपर के हैं, 7 पार्ट्स जो हैं वो आपके जिंक के हैं, 5 पार्ट्स जो है वो निकल है। तो इनके बीच का हमें रेशियो ऑलरेडी गिवन है। ठीक है, तो टोटल पार्ट्स कितने हो जाएँगे, तो आप क्या करोगे, 13 plus 7 plus 5, that means 13 plus 12, ये हो गया आपका 25। अब आपसे पूछा गया है कि आपको Percentage निकालना है इंडिविजुअल मेटल का, तो Percentage ऑफ कॉपर पहले अगर हम निकालें तो क्या होता है फॉर्मूला, जितना उसमें पार्ट्स हैं कितना है 13 out of total 25, multiply the Percentage निकालना है तो मल्टीप्लाई क्या करोगे 100%, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे 25, 4 टाइम्स हो गया 100, 13 multiply 4, that means this will become 52%। अब आता है Percentage ऑफ जिंक, कितना हो जाएगा 7 out of 25 multiply 100%, that means 7 multiply 4, that gives you the answer 28%। अब हम बात करेंगे Percentage of nickel, that is 5 upon 25 upon 100%। 5 इसके पास है, आउट ऑफ 25 ये हो जाएगा 4, तो ये हो गया 5 मल्टीप्लाई 4, that is your 20%। तो क्या अभी आपने इंडिविजुअली Percentage निकाल लिया हर मेटल का? बिल्कुल, कॉपर का आ गया 52%, ठीक है।
आपका जिंक का आ गया 28% एंड निकल कितना है उसमें 20%। तो यानी जो कंपोजिशन लिया गया है अलॉय का उसमें इतना इतना Percentage ये तीनों मेटल्स अवेलेबल है। क्लियर? अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करते हैं अब हम फोर्टीन्थ क्वेश्चन की। फोर्टीन्थ में क्या है? In an examination, first division marks are 60%. A student secures 538 marks and misses the first division by 2 marks. Find the total marks of the examination. ठीक है भाई, एग्जाम हुआ, बच्चे ने एग्जाम दिया, उसमें जो फर्स्ट डिवीजन के लिए कितने Percentage होने चाहिए? 60%। बच्चे के कितने मार्क्स आए हैं? 538 मार्क्स आए हैं और उसके 2 मार्क्स कम रह गए हैं 60% Percentage को अचीव करने से, यानी फर्स्ट डिवीजन को। आपको टोटल मार्क्स निकालना है। तो यहाँ पर मेन डिमांड क्या है हमारे टोटल मार्क्स को निकालने के लिए। तो आपके पास जो गिवन चीजें हैं वो है आपके पास फर्स्ट डिवीजन कब आएगी, कब आती है? 60% पर। ठीक है, स्टूडेंट के, इस बेचारे बच्चे के कितने मार्क्स आए? 538 मार्क्स आए। तो स्टूडेंट के आए हैं 538 मार्क्स और उसके 2 मार्क्स कम रह गए हैं to achieve the first division. यानी अगर आप इसमें प्लस टू कर दोगे तो उसके जितने मार्क्स हो रहे हैं ये 540 मार्क्स, इस वाले मार्क्स पर उसे मिल जाती फर्स्ट डिवीजन, लेकिन अभी उसके इतने नहीं आ पाए, 2 मार्क्स से उसकी फर्स्ट डिवीजन रुक गया। अब आपको बोला है कि आपको टोटल मार्क्स निकालने हैं, तो यानी 60% of the total marks is equal to this for 540। 60% किसका होगा? जितने आपके टोटल मार्क्स हैं उसका 60% जो है वो इसके बराबर है, लेकिन उसके इससे भी 2 नंबर कम आए थे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, let the total marks be x. ठीक है, कह क्या रहे हैं हम, 60% ऑफ टोटल मार्क्स किसके बराबर होगा, 540 के बराबर रहेंगे, है ना। 60% पे कितने मार्क्स है उसके, 540 होने चाहिए। तो 60% of x is equal to 540, तो यहाँ पर हो जाएगा 60 upon 100 multiply x is equal to 540। तो x is equal to क्या हो जाएगा, 540 मल्टीप्लाई 100 अपॉन 60, ये कैंसिल हुआ, ठीक है। एंड 6 9 जा होते हैं 54, एक जीरो आ गया। कितने मार्क्स हो गए, 90 मल्टीप्लाई 10, यानी 900 मार्क्स उस कितने होते हैं, कितने हैं ये, यानी टोटल मार्क्स कितने हैं 900। 900 मार्क्स का जब आप 60% निकालोगे तो वो आपका आएगा 540, और 540 मार्क्स पर उसको मिल जाती है फर्स्ट डिवीजन, बट बेचारे, बेचारी बच्ची के ना मतलब 2 मार्क्स कम रह गए तो उसके उतने नहीं हो पाए। ठीक है, अब आपको हमेशा ट्राई करना है कि आप फर्स्ट डिवीजन से तो ज़्यादा ही लाओ, 80-90% तो लाओ। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। तो फाइनली हम आ चुके हैं अपने आज के सेशन के लास्ट क्वेश्चन पे, जिसमें क्या है, out of 25 identical bulbs 17 are red, 3 are black and the remaining are yellow. Find the difference between the number of red and yellow bulbs and express this as this difference as percentage. यानी रेड येलो ब्लैक कलर के बल्ब्स हैं, कितने टोटल बल्ब्स हैं हमारे पास, 25 बल्ब्स हैं टोटल। तो इन कलरों के कितने हैं 25। तो total number of bulbs given है हमारे पास कितने हैं 25। इस 25 में से रेड कितने हैं 17, ब्लैक कितने हैं 3। अब जो बचे हुए हैं वो आपके क्या होने वाले हैं येलो। बच्चे कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे, तो जितने टोटल हैं उनमें से आप माइनस क्या करोगे, इन दोनों का सम कितना हो जाएगा ये 20, यानी येलो कितने हो जाएंगे 25 minus red plus black, red plus black कितने हैं 20, तो ये हो गया आपका 5 जो है वो कौन से हैं आपके पास येलो बल्ब्स हैं। फिर क्या पूछा गया है कि आपको डिफरेंस निकालना है between the numbers of red and yellow bulbs, और जो वो डिफरेंस आएगा उसको आपको Percentage में बताना है। समझ में आ रहा है ना, ठीक है। तो आप पहले तो आप क्या निकालोगे, difference between number of red and yellow bulbs क्या हो जाएगा भाई, रेड कितने हैं हमारे पास 17, येलो कितने आए हैं 5, डिफरेंस निकालना है, माइनस सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये हो जाएंगे आपके पास 12, डिफरेंस आ गया। अब आपको इनको Percentage निकालना है, तो Percentage कैसे निकालोगे, Percentage ऑफ दिस वन, जितना ये है कितना है 12, out of total bulbs, total bulb कितने हैं आपके पास 25, मल्टीप्लाई, क्योंकि Percentage में करना है इस फ्रैक्शन को कन्वर्ट, यानी मल्टीप्लाई करना है 100% से, तो ये हो गया आपका 4 टाइम्स और ये आ जाएगा आपका 48%। So this is the final answer for this one. तो आपने ये जो डिफरेंस आया है उसको आपने Percentage में बता दिया है कि भाई difference between the number of red and yellow bulbs in Percentage कितना है 48%।
क्लियर? अब देखते हैं। तो बच्चों फाइनली आज का जो सेशन है वो काफ़ी अच्छा रहा होगा और आपको ऐसे क्वेश्चंस करने में ना काफ़ी मज़ा आ रहा होगा, क्योंकि काफ़ी लोगों को ऐसे क्वेश्चंस में काफ़ी मज़ा आता है, कुछ लोगों को थोड़ा सा वर्ड प्रॉब्लम्स में प्रॉब्लम्स होती है। तो बार बार जब आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे that makes you a perfect. ठीक है, और जैसा कि आप जानते हैं LearnoHub फ्री है पर बेस्ट, और यहाँ पर आपको मिलता है maths I S S T absolutely for free at LearnoHub dot com. So thank you बच्चों।